हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? ये वीडियो BCom honours semester five के लिए है, program के लिए नहीं है। तो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे आपका एग्ज़ाम फॉर्म आ गया है तो कौन सा सिलेबस लेना चाहिए, कौन सा subject आपके लिए ईजीएस्ट रहेगा, वो सारी बातें हम करेंगे। तो आपके सामने देखिए, आपके du के अंदर जो पोर्टल के अंदर ऑप्शन आ रहा होगा, कैसे भरना है वो मैंने program वाले में बताया है। आपके कोर subject है, सेमेस्टर पाँच की बात करें तो आपके कुछ कोर subject है सर। सर कोर subject क्या है, ये रहे। मतलब कोर subject का मतलब है इसमें आपको पोर्टल के अंदर ऑप्शन नहीं मिलेगा, ये आपने लेना ही लेना है और आपको पता भी चल गया होगा। पहले प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग और दूसरा financial management, that is FM. Sir अब बच्चों के डाउट आते हैं, सर एफएम अभी स्टार्ट नहीं किया, कैसे करना है? तो एफएम के लिए बुक को भी मैं रेफर करता जाऊंगा साथ के साथ। सर सबसे ज़्यादा बुक और एक ही बुक चलती है, वो है आरपी रस्तोगी, जिन बच्चों को बुक लेना है। बाकी टेन ईयर लेना है, टेन ईयर ले सकते हैं आप। इसके अंदर मेरे सारे नोट्स डले हुए हैं शिवदास के, ठीक है सर, ये आ गई। अब डिसिप्लिन, इसमें से कोई एक चुनना है, मैनेजमेंट अकाउंट और ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर। अब यहाँ पे दो तरीके के बच्चे हैं, एक बच्चा जो ग्रेजुएशन के बाद कुछ नहीं करना चाहता, अपने और किसी एक्टिविटी में जाना चाहता है, और एक ग्रेजुएशन के बाद फर्दर एमबीए वगैरह करना चाहता है। तो सर एमबीए के अंदर मैनेजमेंट अकाउंट कंपलसरी होता है, तो वहाँ पे आपको लेना पड़ेगा। तो ऐसे में जिसको एमबीए वगैरह करना है वो ले ले एमए, लेकिन सर एग्जाम के अंदर सिर्फ मात्र तीस दिन बचे हैं, उसके हिसाब से चूज़ करें। मैं तो बोलूँगा सर कौन सा बढ़िया है। ये पूरा ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर थ्योरी का है जो कि आप इजीली पढ़ सकते हैं। इसकी बुक मैनेजमेंट अकाउंटिंग की बुक जो है, जिससे मैं भी पढ़ा रहा हूँ, वो है M R Arora. Sir M M N Arora, मैंने एम आर लिख दिया, एम एन अरोड़ा। चलिए सर कहाँ चले गए, हम्म दोबारा लिख देते हैं। इसके लिए बुक था हमारा आर पी रस्तोगी। सर इसके लिए बुक है एम एन अरोड़ा, ठीक है, एम एन अरोड़ा। सर इसके बाद ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर का ऐसा कोई बुक नहीं है, टेन ईयर है। और बुक आपको जो आप जाओगे वेबसाइट पे या फिर du के sol के उस बुक को प्रेफर करके पढ़ लो तो मेरे हिसाब से ज़्यादा है। मार्केट के अंदर सारे जो है वो इंडियन राइटर कम है, फॉरेन के राइटर ज़्यादा है, जिसके अंदर दिक्कत आ जाएगी आपको थोड़ी। सर इसके अंदर से दो subject चूज करना है, बिजनेस स्टैट्स और आपको जिसका थ्योरी subject मतलब प्रैक्टिकल subject स्ट्रांग है वो बिजनेस स्टैट चूज कर लेगा, जिसका थ्योरी subject है वो एडवर्टीजमेंट एंड पर्सनल सेलिंग में चला जाएगा। सर ये कुछ और कुछ बीएसटी के तरीके से लिंक करता है, तो आप देख लीजिए किसका बिजनेस स्टडी ठीक था ट्वेल्थ में वो इसमें चला जाए, और जिसको थ्योरी से बोर लगता है वो किसमें चले जाए, स्टेट्स में चले जाए। सर इसके लिए बुक, स्टेट्स के लिए बुक कौन सा है सर? स्टेट्स के लिए सीबी गुप्ता है, और जेके ठुकराल है। और जिनकी बुक मैंने नहीं बताई आपको, ये बुक मार्केट में जरूर अवेलेबल होगा, लेकिन ध्यान रखिएगा इस बुक से भी टॉपिक उखाड़ना पड़ेगा, क्योंकि ये होती है जर्नल बुक, यानी स्पेशली du के लिए नहीं बनाया जाता, जर्नल बुक होता है, कोई भी पढ़ सकता है बच्चा। इसमें से भी टॉपिक और टेन ईयर से क्वेश्चन उठा के उसके अकॉर्डिंग करना पड़ेगा आपको। तो सर ये था सेमेस्टर पाँच का। साथ के साथ सेमेस्टर छः का भी आपसे subject भरा भरवाया जा रहा है। एक बार मैं फिर से बता दूं सर हमें कौन से subject लेने चाहिए। एक बच्चा जो एमबीए करेगा, मैं ये रेड वाला जो है ना, ये वाला एमबीए के लिए बता रहा हूँ सर। जो बच्चा एमबीए करेगा वो लेगा, ये तो कंपलसरी है, इसमें तो मैं कुछ बोल ही नहीं सकता। उसके अंदर ये लेगा एमबीए वाला बच्चा, और इसके अंदर वो ले लेगा एमबीए जो करेगा वो ये लेगा। और सो सर एक दूसरा मैं बता दूं, जो बच्चा एमबीए नहीं करेगा, ये तो सर कंपलसरी है, जो बच्चा एमबीए नहीं करेगा उसके अंदर से वो ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर ले ले पास हो जाएगा, और उसमें से ये ले ले पास हो जाएगा। बिजनेस स्टेट्स जिसका प्रैक्टिकल स्ट्रांग है वो ले लेगा। सर सेमेस्टर छः भी अभी ही भरना है, ध्यान रखिएगा सेमेस्टर छः। अगेन सर इसके अंदर सेमेस्टर छः में कोर है जिसमें चॉइस नहीं है, इसका ऑडिट सर छः में बात करेंगे, ऑडिट में पढ़ाऊंगा छठे के अंदर तो छठे में बात करेंगे, और GST goods and services tax भी मैं छठे में बात करेंगे, छठे में किस तरीके से है, तो इसमें तो ऑप्शन है ही नहीं। बाकी बुक इसका गिरीश आहूजा है, वीके सिंघानिया है, और ऑडिट की ऐसे ही हमारे टैक्समैन की कुछ बुक्स हैं जो कि आती हैं। सर एनी वन तीन में से फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट जो है डिसिप्लिन तीन नंबर और compensation management. Sir fundamental investment बिल्कुल एफएम के तरीके से और उससे एडवांस वर्जन है फंडामेंटल इन्वेस्टमेंट, जिसमें म्यूचुअल फंड, इक्विटी शेयर या फिर डेरिवेटिव्स वगैरह आ जाएंगे आपकी। तो फंडामेंटल इन्वेस्टमेंट वही बच्चा ले जिनको आगे फिर से आगे अच्छे से स्टडी करना है, मतलब कोई और है, अदरवाइज आप ये subject ले सकते हैं, वो इजीली आप पास हो जाएंगे छठे सेमेस्टर के लिए। सर जिनको आगे फर्दर बहुत अच्छे डिटेल में b.com के बाद स्टडी करना है तो वो प्रैक्टिकल subject चूज कर ले आगे, क्योंकि आगे प्रैक्टिकल पढ़ाने वाला कोई नहीं मिलेगा। थ्योरी तो आज भी आप सेल्फ करोगे और बाद में भी सेल्फ करोगे। इसके बाद इसमें इंटरनेशनल बिजनेस इंडस्ट्रियल, तो मैं इसमें प्रेफर करूंगा कि भैया ये वाला subject थोड़ा सा ज़्यादा इजी रहेगा, तो इसके अंदर चूज करेंगे आप कौन सा, एक एक कंपनसेशन और ये आसान। अब बोले करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो सर फंडामेंटल इन्वेस्टमेंट करो करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से। सर क्यों सर? कोई बैंकिंग कंपनी में जाएगा ये हेल्प करेगा, कोई इंश्योरेंस कंपनी में जाएगा ये हेल्प करेगा, और आज के टाइम पे इस कंपनी के अंदर ज़्यादा स्कोप है तो जा सकते हैं बच्चे। इंटरनेशनल बिजनेस आपको ऐसा कोई बेनिफिट नहीं देने वाला subject करियर ओरिएंटेड, क्योंकि अगर इंडिया से बाहर जाते हो तो अब आपको बेनिफिट मिलने वाला है, और ऐसा कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट नहीं मिलेगा। इससे अच्छा आप लेबर लॉ पढ़ लो, वो ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, आपके राइट्स क्या है, वेजेस कैसे मिलता है, बोनस कैसे मिलता है, तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो सर इस छोटे से वीडियो में, और थोड़ी लंबी भी हो गई होगी, मैंने कोशिश करा कि आपको कौन सा subject चूज़ करना है, फटाफट चूज़ करिए, वेट मत करिए और पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.